Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस महत्वपूर्ण लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे 8 मई 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन। तो आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व एथलेटिक्स दिवस कब मनाया गया है, यानी कि वर्ल्ड एथलेटिक्स डे कब सेलिब्रेट किया गया है? तो 7 मई को हर साल विश्व एथलेटिक्स दिवस मनाया जाता है और इस दिवस का प्रमुख उद्देश्य होता है लोगों को फिटनेस के महत्व के बारे में अवेयर करना, जागरूक करना। दोस्तों, विश्व एथलेटिक्स दिवस 2023 की थीम है athletics for all a new beginning और यह दिवस पहली बार 1996 में मनाया गया था। विश्व एथलेटिक्स की स्थापना 1912 में स्टॉकहोम स्वीडन में की गई थी और इसका मुख्यालय मोनाको में है। दोस्तों याद रखिएगा, ये जो मोनाको है ये यूरोप महाद्वीप में स्थित एक देश है और इसकी कैपिटल भी क्या है, मोनाको है। हाल ही में मनाए गए कुछ प्रमुख दिवस डिस्कस करते हैं। तो वैशाख दिवस 2023 कब मनाया गया है? 5 मई को मनाया गया है और भगवान बुद्ध के जन्म दिवस को वैशाख दिवस के रूप में मनाया जाता है। साल 2000 से संयुक्त राष्ट्र के द्वारा इसे मनाया जा रहा है। विश्व पुर्तगाली भाषा दिवस कब मनाया गया है? 5 मई को मनाया गया है। साल 2019 में यूनेस्को ने हर साल 5 मई को विश्व पुर्तगाली भाषा दिवस के रूप में घोषित किया था। दोस्तों, विश्व हाथ स्वच्छता दिवस कब मनाया गया है? 5 मई को मनाया गया है। और 2023 का इसका जो नारा है, स्लोगन है, वो है एसिलरेट एक्शन टुगेदर। आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में पूछा जाएगा आपसे क्वेश्चन, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में हिंसा भड़कने के बाद अनुच्छेद 355 लागू किया गया है? तो मणिपुर में हिंसा भड़कने के बाद अनुच्छेद 355 लागू किया गया है। अब ये अनुच्छेद 355 है क्या, इसको समझते हैं। तो दोस्तों, संविधान के अनुसार राज्य में शांति और कानून व्यवस्था बनाए रखना राज्य सरकार की जिम्मेदारी होती है, लेकिन किसी भी राज्य पर कोई बाहरी आक्रमण होता है या फिर गंभीर किस्म की आंतरिक हिंसा और अशांति होती है, तो ऐसे में केंद्र सरकार उस राज्य की कानून व्यवस्था सुधारने के लिए दखल देने का अधिकार रखती है। इसको आप आसान भाषा में ऐसे समझिएगा कि अगर किसी राज्य पर कोई दूसरा देश आक्रमण कर देता है, जिसे बाहरी आक्रमण कहेंगे, या फिर गंभीर किस्म की आंतरिक हिंसा और अशांति होती है, तो ऐसे में केंद्र सरकार ये अधिकार रखता है कि उस राज्य की कानून व्यवस्था को सुधार करने के लिए आवश्यक कदम उठा सकती है। अनुच्छेद 355 के तहत केंद्र सरकार राज्य की पुलिस व्यवस्था, सेना की तैनाती और सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए जरूरी कदम उठा सकती है।
दोस्तों, अनुच्छेद 355 लगाने के बाद राज्य की सुरक्षा और वहां की संविधान लागू करने की जिम्मेदारी केंद्र सरकार की हो जाती है। लेकिन ये राष्ट्रपति शासन नहीं होता है। लेकिन दोस्तों, कुछ समय के लिए केंद्र सरकार वहां की कानून व्यवस्था और वहां की सुरक्षा की जिम्मेदारी अपने हाथ में ले लेती है। अब हम जानते हैं कि मणिपुर में हिंसा क्यों भड़की है। तो मणिपुर में मैतेई समुदाय और कुकी और नागा शेड्यूल्ड ट्राइब के बीच हिंसा हुई है। तो दोस्तों, ये नाम जरूर याद रखिएगा, मैतेई समुदाय और कुकी और नागा शेड्यूल्ड ट्राइब जो हैं इनके बीच ये हिंसा हुई है। अभी कुछ दिनों पहले मणिपुर हाईकोर्ट ने ये आदेश दिया है कि जो मैतेई समुदाय है उसे एसटी का दर्जा दिया जाए, जिसके बाद कुकी और नागा शेड्यूल्ड ट्राइब हैं इन्होंने इसका विरोध किया है। यानी कुकी और नागा शेड्यूल्ड ट्राइब का कहना यह है कि मैतेई समुदाय को शेड्यूल्ड ट्राइब का दर्जा ना दिया जाए। उनको ये डर है कि अगर मैतेई समुदाय को ये एसटी का दर्जा दिया जाता है तो उनकी जो पहचान है, यानी कुकी और नागा शेड्यूल्ड ट्राइब की जो पहचान है वो खत्म हो सकती है। क्योंकि दोस्तों मणिपुर में जो मैतेई समुदाय है वो अधिक हैं, लगभग 50% से अधिक जो हैं वो मैतेई समुदाय हैं। तो इसके कारण इस कुकी और नागा शेड्यूल्ड ट्राइब को ये डर है कि उनकी पहचान मिट जाएगी अगर मैतेई समुदाय को शेड्यूल्ड ट्राइब का दर्जा मिलता है। इसलिए दोस्तों ये विरोध की स्थिति बनी हुई है। बात करते हैं मणिपुर की, तो नॉर्थ ईस्ट का ये स्टेट है। चीफ मिनिस्टर कौन है? एन बीरेन सिंह है। राज्यपाल अनसुईया उइके हैं। राजधानी है इम्फाल और इसके पड़ोसी राज्य हैं नागालैंड, असम और मिजोरम और इसकी सीमा म्यांमार से भी लगती है। यहाँ पर आप मणिपुर की लोकेशन देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रशासक कौन नियुक्त किए गए हैं? तो पी कृष्ण भट्ट जो हैं वो बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रशासक नियुक्त किए गए हैं और उन्हें दिल्ली उच्च न्यायालय के द्वारा नियुक्त किया गया है। दोस्तों, प्रशासक तब तक काम करेगा जब तक नवनिर्वाचित निकाय बीएफआई का कार्यभार संभाल नहीं लेते हैं। यानी दोस्तों जो अभी निकाय के चुनाव हुए थे बीएफआई के, वो जो पदाधिकारी हैं वो कार्यभार जब तक संभाल नहीं लेते हैं तब तक प्रशासक के रूप में काम करेंगे कौन? P Krishna Bhatt. Basketball federation of India यानी बीएफआई की बात करें तो इसकी स्थापना 1950 में हुई थी, मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसके अध्यक्ष हैं गोविंद राज और यह भारत में बास्केटबॉल का नियंत्रण और गवर्निंग बॉडी के रूप में काम करता है। खेल संस्थाओं के अध्यक्ष डिस्कस करते हैं। आईसीसी के अध्यक्ष हैं ग्रेग बार्कले, बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं रोजर बिन्नी, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष हैं तैयब इकराम, हॉकी इंडिया के अध्यक्ष हैं दिलीप टिर्की, फीफा के अध्यक्ष हैं ज्ञानी इन्फेंटिनो और भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष पीटी उषा और table tennis federation of India की अध्यक्ष हैं मेघना अहलावत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनडे क्रिकेट में सबसे तेज 5000 रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? वो बने हैं बाबर आजम। दोस्तों पाकिस्तान के क्रिकेटर हैं बाबर आजम, तो उन्होंने संतानवे पारियों में 5000 रन बनाने का आंकड़ा पार किया है और वो ये कमाल करने वाले दुनिया के चौदहवें खिलाड़ी बने हैं। दोस्तों, बाबर से पहले यह रिकॉर्ड साउथ अफ्रीका के दिग्गज खिलाड़ी हाशिम अमला के नाम पर था। अमला ने वनडे फॉर्मेट में अपने 5000 रन 101 पारियों में पूरे किए थे। वेस्टइंडीज के दिग्गज खिलाड़ी रहे हैं विवियन रिचर्ड, तो उन्होंने 114 पारियों में 5000 रन पूरे किए थे। और भारत के स्टार क्रिकेटर हैं विराट कोहली, तो उन्होंने भी 5000 रन 114 पारियों में पूरे किए थे। तो ये कुछ रिकॉर्ड हैं, इन्हें आप नोट कर सकते हैं। स्पोर्ट्स Current Affairs की बात करें तो अभी हाल ही में नीरज चोपड़ा ने डायमंड लीग 2023 का खिताब जीता है और दोस्तों इसमें उन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया है और ये गोल्ड मेडल हासिल किया है उन्होंने अट्ठासी दशमलव छह सात मीटर का भाला फेंक करके। मार्क निकोलस एमसीसी के अगले अध्यक्ष बनने वाले हैं। साउथ अफ्रीका की तेज गेंदबाज रही हैं शबनिम इस्माइल, तो उन्होंने अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। लुका ब्रेसेल ने स्नूकर विश्व चैंपियनशिप का खिताब अभी हाल ही में जीता है। जापानी टेबल टेनिस स्टार रही हैं कसुमी इशिकावा, तो उन्होंने अभी हाल ही में संन्यास ले लिया है टेबल टेनिस से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के रक्षा मंत्रालय ने हिंदू देवी काली मां के आपत्तिजनक ट्वीट के लिए माफी मांगी है? तो ये काम किया है यूक्रेन के रक्षा मंत्रालय ने। दोस्तों यहां पर आप मामले को समझिएगा, यूक्रेन के रक्षा मंत्रालय के द्वारा हाल ही के समय में एक ट्वीट किया गया जिसमें काली मां का गलत तरीके से चित्र बनाया गया था और फिर उसके बाद उन्हें इस ट्वीट का विरोध झेलना पड़ा। उन्होंने ट्वीट हटाया और अब उप विदेश मंत्री एमीन झापारोवा ने माफी मांगी है। तो ये था मामला। बात करते हैं यूक्रेन की, तो यूक्रेन की राजधानी है कीव। यूक्रेन ने उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ से स्वतंत्रता प्राप्त की थी। यूक्रेन के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? वोलोदिमीर जेलेंस्की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का पहला फार्मा पार्क किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो ये ललितपुर जिले में स्थापित किया जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने बुंदेलखंड के ललितपुर जिले में राज्य का पहला फार्मा पार्क स्थापित करने की परियोजना को हरी झंडी दिखाई है। इसके लिए राज्य सरकार के द्वारा ललितपुर जिले में 1500 हेक्टेयर भूमि पशुपालन विभाग को हस्तांतरित भी की है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार ने अभी हाल ही में यह घोषणा की है कि गौतम बुद्ध नगर में यमुना एक्सप्रेस वे औद्योगिक विकास प्राधिकरण में 350 एकड़ भूमि पर एक मेडिकल डिवाइस पार्क भी स्थापित किया जाएगा। दोस्तों, यहां पर प्रथम की बात आई है तो कुछ 2023 में जो प्रथम घटनाएं हुई हैं उनको डिस्कस करते हैं। तो अज्ञात शवों का डीएनए डेटाबेस तैयार करने वाला पहला राज्य कौन बना है? हिमाचल प्रदेश। पानी के नीचे चलने वाली भारत की पहली मेट्रो ट्रेन कहाँ चली है? कोलकाता में। दुनिया का पहला एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण व प्रजनन केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? उत्तर प्रदेश में। हत्या के केस में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित चैट जीपीटी की मदद से जमानत पर फैसला सुनाने वाला देश का पहला हाईकोर्ट कौन बना है? पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट।
वंदे भारत एक्सप्रेस का संचालन करने वाली एशिया की पहली महिला लोको पायलट कौन बनी है? सुरेखा यादव बनी है। भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की कमान संभालने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? शालिजा धामी। विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ बनाया गया है? हुबली रेलवे स्टेशन, कर्नाटक में। 100 प्रतिशत विद्युतीकृत रेलवे नेटवर्क वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? हरियाणा। स्वास्थ्य का अधिकार बिल पारित करने वाला पहला राज्य कौन है? राजस्थान। क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला पहला हाईकोर्ट कौन है? Kerala high court. Green bond जारी करने वाला पहला नगर निकाय कौन है? इंदौर। देश की पहली हरित ऊर्जा आधारित सौर पैनल कहाँ स्थापित की गई है? उत्तराखंड में। उत्तर भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सोलर प्लांट कहाँ स्थापित किया गया है? चंडीगढ़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फैशन मॉडल सिएना वियर का निधन हो गया है, उनका संबंध किस देश से था? तो उनका संबंध था ऑस्ट्रेलिया से। दोस्तों, ऑस्ट्रेलियाई फैशन मॉडल और 2022 मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में फाइनलिस्ट सिएना वेबर का घुड़सवारी दुर्घटना के बाद निधन हो गया है। सिएना वेबर 2022 ऑस्ट्रेलियाई मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में 27 फाइनलिस्ट में एक थी। बात करें अगर हम ऑस्ट्रेलिया की तो कैपिटल कैनबरा है और यहाँ के सम्राट कौन है? चार्ल्स तृतीय हैं और प्रधानमंत्री कौन है? एंथनी अल्बनीज हैं। दोस्तों, यहाँ पर आप ऑस्ट्रेलिया की लोकेशन देख सकते हैं, ये है इसकी कैपिटल कैनबरा और इसके पड़ोसी देशों में वैसे इसकी जो स्थलीय सीमा है वो तो किसी देश से नहीं लगती है, लेकिन इसकी जो समुद्री सीमा है वो पपुआ न्यू गिनी, न्यूजीलैंड इन देशों से लगती है। इसके अलावा इसकी सीमा, समुद्री सीमा जो है वो इंडोनेशिया से भी लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीबीएसई के द्वारा किस कक्षा के छात्रों को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और कोडिंग का कोर्स सिखाया जाएगा? तो कक्षा 6 से 8 तक के जो छात्र होंगे उन्हें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और कोडिंग का कोर्स सिखाया जाएगा। तो सीबीएसई के द्वारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और कोडिंग के कोर्स को क्लास 6 से ही शुरू करने का फैसला किया गया है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत छात्रों को स्किल एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को शामिल किया गया है। दोस्तों, कक्षा 6 से 8 क्लास तक के जो स्टूडेंट होंगे उनको पढ़ाने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया जाएगा सीबीएसई के द्वारा। इसके अलावा कोडिंग जैसे विषय को भी जल्दी पढ़ाया जाएगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या होता है? तो दोस्तों, ऐसी कोई मशीन जो इंसान की तरह सोचे, समझे और सामान्य रूप से इंसान की तरह काम करे, तो इसको कहा जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। बात आई है यहाँ पर सीबीएसई की, तो इसे central board of secondary education बोला जाता है और यह शिक्षा का एक प्रमुख बोर्ड होता है। इसकी स्थापना 2 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस में हुई थी, लेकिन इसका पुनर्गठन हुआ था जुलाई उन्नीस सौ बासठ में। इसके अध्यक्ष कौन है? निधि छिब्बर हैं। नीरा टंडन को किस देश में घरेलू नीति सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? तो उन्हें अमेरिका में अभी हाल ही में घरेलू नीति सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। तो अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन की टीम में एक इंडियन अमेरिकन नीरा टंडन को भी घरेलू नीति सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। व्हाइट हाउस सलाहकार परिषद का नेतृत्व करने वाली पहली एशियाई अमेरिकी बन गई है कौन? नीरा टंडन।
दोस्तों, नीरा ने ओबामा सरकार में भी अफोर्डेबल केयर एक्ट को पास कराने में मदद की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उड़ीसा भारतीय हॉकी टीम का किस वर्ष तक स्पॉन्सर रहेगा? तो 2033 तक। देखिए दोस्तों, जो उड़ीसा राज्य है वो भारतीय हॉकी टीम का स्पॉन्सर है, तो उसने अपने इस समझौते को 2033 तक बढ़ा दिया है। तो उड़ीसा सरकार ने पुरुष और महिला हॉकी टीम दोनों टीमों सीनियर और जूनियर के लिए अपने स्पॉन्सरशिप को 2023 से 2033 तक कर दिया है, यानी 10 साल बढ़ा दिया है। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक की अध्यक्षता में एक मंत्रिमंडल की बैठक हुई थी और उसमें यह फैसला लिया गया है। उड़ीसा साल 2018 में मेंस और वीमेंस नेशनल हॉकी टीम का स्पॉन्सर बना था और अब वो 2033 तक स्पॉन्सर बना रहेगा। भारतीय हॉकी टीम के कप्तान कौन है? मनप्रीत सिंह है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। तो भारतीय हॉकी टीम ने 1928 में ओलंपिक गेम में पहला गोल्ड मेडल जीता था और टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारतीय हॉकी टीम ने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया था। दोस्तों, अब हम कल के Current Affairs को रिवाइज करेंगे, फिर इसके बाद जनरल नॉलेज के पिटारे को डिस्कस करेंगे। लास्ट में पूछेंगे एक क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। कल का पहला क्वेश्चन था, किंग्स चार्ल्स की ताजपोशी में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? जगदीप धनखड़ ने। एससीओ के विदेश मंत्रियों की बैठक कहाँ हुई है? गोवा में। ओडीएफ प्लस रैंकिंग में देश का शीर्ष जिला कौन बना है? वायनाड। वैशाख दिवस 2023 कब मनाया गया है? 5 मई को। जापान के Order of the Rising Sun Gold and Silver Star से किसे सम्मानित किया गया है? करमबीर सिंह को। एशिया कप स्टेज टू तीरंदाजी विश्व रैंकिंग टूर्नामेंट में भारत ने कितने मेडल जीते हैं? चौदह। मैरेलबोन क्रिकेट क्लब यानी एमसीसी का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? मार्क निकोलस को। लव इन नाइन्टीज किस भाषा में बनी पहली फिल्म है जिसका उद्घाटन किरण रिजिजू ने किया है? तो ये टैगिन भाषा में बनी है। डब्ल्यू एच ओ ने किस बीमारी का ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी का दर्जा वापस लिया है? कोविड नाइन्टीन। कौन सी राज्य सरकार रामलैंड बनाने जा रही है? उत्तर प्रदेश सरकार। आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में डिस्कस करेंगे भारत के प्रमुख दर्रे। तो बात करते हैं अरुणाचल प्रदेश के प्रमुख दर्रों की। तो यहाँ पर दीफू दर्रा, यांगयाप दर्रा और बोमडिला दर्रा है। सिक्किम में नाथुला दर्रा, जेलेपला है और इसके अलावा उत्तराखंड में लिपुलेख दर्रा, माना दर्रा और नीति दर्रा है। हिमाचल प्रदेश में सिपकीला दर्रा, बारालाचा दर्रा और रोहतांग दर्रा है। दोस्तों, यहाँ पर जम्मू कश्मीर की जो स्थिति है वो थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है, यहाँ पर आपको समझने का प्रयास करना है। जो काराकोरम दर्रा है ये अब लद्दाख में आ गया है और वो जो बुर्जिल दर्रा है ये लद्दाख और जो जम्मू कश्मीर का बॉर्डर है यहीं पर स्थित है। पीर पंजाल की बात करें तो ये जम्मू कश्मीर में जोजिला दर्रा जो है वो जम्मू कश्मीर और जो बनिहाल दर्रा है ये भी जम्मू कश्मीर में स्थित है। तो ये है भारत के प्रमुख दर्रे, इनको आप नोट कर लीजिएगा। अब आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। किस राज्य में हिंसा भड़कने के बाद अनुच्छेद 355 लागू किया गया है? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। लेक्चर पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।